अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं घेना आ गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ माश के चावल बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे तभी जाकर आपके चावल परफेक्ट बनकर रेडी होंगे। यहाँ मैंने एक पॉट ले लिया है जिसमें एक कप ऑयल ऐड करेंगे। ये देखें इस तरीके से ऑयल को इसके बाद जो है वो हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। और यहाँ पर हम दो प्याज मीडियम साइज़ की इसमें ऐड करेंगे रफली सी चॉप करके और इसको सौटे करेंगे जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए। यहाँ देखें इस तरीके से। और अब हम इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। साथ ही साथ इसमें तीन बड़े साइज़ के आलू थे जिनको मैंने कट करके ऐड कर दिया है छोटे छोटे पीसेस में और इसको भी है जो अच्छी तरीके से भून लेंगे। और अब हम इसमें वन टेबल स्पून भरकर ज़ीरा ऐड करेंगे। साथ ही साथ one teaspoon chicken powder add करेंगे। वन टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और two teaspoon black pepper add करेंगे। और इन सब चीज़ों को अच्छे से जो है वो हम मिक्स कर लेंगे और हस्ब ज़ायका नमक ऐड करेंगे। यहाँ देखें इस तरीके से इन सब चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। और अब हम इसमें जो है one and half teaspoon pulao masala add करेंगे। कोई भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको जो है वो अच्छे से भून लेंगे। और अब हम इसमें आधा ग्लास पानी ऐड करके आलू को गलने के लिए छोड़ दिया था। आधा ग्लास पानी ऐड करके तो यहाँ हमारे आलू जो है वो गल चुके हैं। वन टेबल स्पून भरकर सूखी मेथी ऐड करेंगे। एक गट्ठी धनिया की इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से कट करके। और अब जो है वो हम इसमें डेढ़ ग्लास चावलों के लिए पानी ऐड करेंगे। चावल जो है वो एक किलो है। एक घंटा पहले से भिगो कर रख दिए थे। और अब हम इसमें चावलों के पानी के लिए हस्ब ज़ायका नमक ऐड करेंगे और इसको मिक्स करने के बाद इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल ऐड करने के बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ एक किलो चावल के हिसाब से हमारे पास एक कप माश की दाल है जो कि हमने एक घंटा पहले भिगो के रख दी थी।
वो ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और चावलों का पानी सूखने तक वेट करेंगे। यहाँ देखिए चावलों का पानी अच्छे से सूख चुका है, एक दफ़ा मिक्स करके इसको दम पे रख देंगे। और आफ्टर दम यहाँ हमारे चावल बिल्कुल ही रेडी हो चुके हैं। देखा कितनी ईजी और कितनी झटपट तरीके से हमारे माश के चावल रेडी हो गए। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी झटपट सी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।